Hi everyone, my name is Param from Learn with Me. I hope you all are doing well. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश का एक और एडवांस स्ट्रक्चर। गाइस, कहीं ना कहीं आप भी अपनी डेली कन्वर्सेशन में ऐसे sentences ज़रूर यूज़ करते होंगे, जैसे कहने की ज़रूरत नहीं कि वह एक अच्छा इंसान है, कहने की ज़रूरत नहीं कि वह पागल है, पूछने की ज़रूरत नहीं वह पहले से जानता है, पूछने की ज़रूरत नहीं कि ये फ़ायदेमंद है। सो गाइस, कहने की ज़रूरत नहीं, पूछने की ज़रूरत नहीं, ऐसे sentences हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत यूज़ करते हैं। कहने की ज़रूरत नहीं, इंग्लिश में हम इसे कहते हैं needless to say, needless to say. पूछने की ज़रूरत नहीं, needless to ask, needless to ask. चलिए इन्हें बनाने का स्ट्रक्चर देखते हैं। सो गाइस, कहने की ज़रूरत नहीं है, इंग्लिश में हम इसे कहते हैं नीडलेस टू से। उसके बाद हम लगाएंगे कॉमा, या तो यूज़ करेंगे दैट, उसके बाद यूज़ करेंगे सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है। पूछने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए हम यूज़ करेंगे नीडलेस टू आस्क, उसके बाद कॉमा या तो दैट यूज़ करेंगे, फिर यूज़ करेंगे फुल सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। कहने की ज़रूरत नहीं कि वह एक अच्छा इंसान है, needless to say that he is a good person. So यहाँ पे हमने नीडलेस टू से लगाया, उसके बाद दैट यूज़ किया, कॉमा यूज़ नहीं किया, फिर हमने अपना सेंटेंस यूज़ किया he is a good person. Needless to say that he is a good person. कहने की ज़रूरत नहीं कि वो पागल है, needless to say that he is mad, needless to say that he is mad. पूछने की ज़रूरत नहीं, वो पहले से जानता है, needless to ask he already knows. तो यहाँ पे हमने पूछने की ज़रूरत नहीं, उसके लिए नीडलेस टू आस्क लगाया, उसके बाद कॉमा यूज़ किया, फिर सेंटेंस यूज़ किया, पहले से जानता है, he already knows. Needless to ask he already knows. पूछने की ज़रूरत नहीं कि ये फ़ायदेमंद है, needless to ask that it's beneficial, needless to ask that it's beneficial. So guys, ये था आज का स्ट्रक्चर विद एग्जाम्पल्स। हमने सीखा कि किस तरह से हम इन्हें अपनी डेली लाइफ में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो please like and subscribe my channel for more content. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू स्ट्रक्चर के साथ। Till the time all the best, good luck, bye bye.